आज हम आपको बेबी ख्रोप बनानी बताएंगे और यह 1-2 साल के बेबी की ड्रार से है तो सबसे पहले हमने इसको यह देखिए फॉरफॉल्ड है यह हमारा फॉरफॉल्ड कपड़ा है दो हमारी यह हैं ओर दो हमारी यह हैं और इस साइड से बंद हे हमारा फुलावा जो पल्वा है मैं मैं तरहा हम hip hop जो इसकी चोड़ा रक्पी उह हमने दस लिए हे हैं और जो इसकीं गेहरा ही मैं ऑप साड़ी साड़ी 60 लिए हो तीरा हम 4.5 इंच लेंगे और जो आर्म होल का निशान है वो भी हम 4.5 का साड़ी साथ चेश्ट का निशान लगाएंगे और जो हमारी नेक वित ले वो हमारी धा इंच की रखेंगे और जो आगे का अगला होगा वो हम 3 इंच का रखेंगे और पीछे का एक इंच गुलाई देंगे इसी तरह यहां पर साड़ी साथ हमने चेश्ट का निशान लगाया है और अब हम इसको इस तरह से मिलादेंगे अब एक इंच का निशान हम यहां पर लगाएंगे इस तरीके से और यहां पर हम अब सबसे पहले पीछे के गले की गटिंग करेंगे अब आगे के गले की स्थान के का पीछे की पिछे अब यहां पीछे का पीछे उसमें यहां एक बटन हो जानके लिए तीन इंच का निशान लगाएंगे अब निचे निचे के लाइनिंग दगाएंगे तो जिसकी चोडाई है वह 12 इंच की है और इसकी नंबाय 8,5 साथ इंचे लिए अब देखिए फॉर फोल्ड है हमारा दो फोल्ड दिए हुए और दो फोल्ड हमारी यह हुए ही हुए लेए हुए लेखिए प्राफोका हुए लेखिए प्राफोका हुए तो यह हम आगे का पीस रखकर इसके आगे की गले की कटिंग करेंगे अब देखिए आगे की गले की कटिंग करके हमने इसके उपर इनर दगाया है और यह हमारा पीछा का पीस है पीछे के गले की कटिंग करके अब दीखें, यह हमारे पास दू फ्रिल के लिए है जो इनकी लेनते शाड़े पांच लिए है जो इनकी चड़ायों साड़े 19.00 की है और इसको हम नीचे से इस तरह से फोल करेंगे अब सबसे पहले हमें इस तरह से ये सिधी तरफ रखते वे और इसके उपर हम इना हम अगला है जाग दो उगा जड्ड़ टो जड़ो हम भी प्रवां प्रमगण प्रमगद पुड़ प्रमगद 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 आप यह पाज़ एक हो धक पाज़ एक डेंगे वाल इंपक्टब्स पाज़ इंपक्राइब आर जार लावड़ झाललल यार बाल पाज़ पाललल पालल अब हमारी और अब हम इसको इसके उपर रखेंगे सिदी साइड अब हम यहां पर शिलाई लगाएंगे झाली कारी मी पर गगाइब को आवाएंगे अपर करता Любल्स कि और यहेंगे अब हां इसको पर stay सकते हमारी तोड़के सोबतम है और शिलाऊनों हे चलाई खादा फश्रें आफान दूपतम है। ढ़नų हम जगाँ है। टत्पोड़ों एकी बड़ोगा तरैवैनल कि अफ़ों एक टीचल कि अपम्टाइ इस बिल भिलत है व्पम्टाइब प्रेयों रर्टीच अपमे लूत प्रुट़ों रगा रगा तो दिखिए यह हमने सिर्फ पीछे की यह आगे का पीस हमने अंदर किया और जो पीछे वाला पीस से सिर्फ इसका आगे का हमने पहले कर लिया है और इसको हम सीधा इस तरह से स्टीच करेंगे और इसको हम अंदर की तरफ कर देंगे तीरी हमें जो आगे वाले हैं और पीछे वाले हैं इस तरह से लेना है इसी तरह दूसरी साइड भी और आगे वाला पीस अंदर करते वे सिर्फ पीछे के जो पीस है उस कारम होल हमें इस तरह से मिलाते वे जोड़ना है चोटे चोटे स्मॉल करत हम यहां पर लगाएंगे और आप देखिए इस तरह से इस तरह से हम इसको फोल्ड करेंगे और यह हमारा आगे का पीस हो जाएगा और यह हमारा पिछे का पीस हो जाएगा और अब इस तरह के से करके हम यहां पर छोटी स्लाई लगाएंगे अब देखिए दोनों ही पीस पर हमने आगे और पीछे की इस तरह से स्लाई लगा दी है यह देखिए अब अब देखिए सीधा करने के बाद मुछ हमारे इस तरीके से दिखेंगी बेवी ट्रैस अब हमें करना क्या है जो हमने यह नीचे के बोटम के लिए हमने फ्रील के लिए निकाले थे तो इसमें हमें सबसे पहले यहां पर हमें इसमें इसको गैधरिंग करनी है तो बड़ी बख्या चलाकर हम इसके गैधरिंग करेंगे दोने ही पीस में उसके बाद एक साइड से हम इसको नीचे की तरफ से थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे अब देखिए नीचे की तरफ से हमने इसको फोल्ड कर लिया है और उपर से हमने यह बड़ी बख्या लगा ली है और यह जो धागा है इनको हम सबसे पहले इस तरह से अलग करेंगे ताकि थागा नहीं उड़ जाए उसके बाद हम रिदी रही इस तरह से इसको घटा करेंगे दोनों भी में इस तरह करना है हमें इस तरीके से हमने इसको कर लिया है अब देखिए सीधी तरफ से इस तरह इसने भी हमारी सीधी साइड दोनों अंदर आनी चाहिए और एक हम इस तरफ लवाएंगे यहां से इस तरह से इस तरह से और तो इसने भी तोनों सीधी साइड हमारी इस तरह आनी चाहिए इस तरह दूंतरों और उसके बाद हम इसको इस तरह से खदर देंगे कि प्रह से चित बखाई वंकी तरह से खदो और अकी तरव ब делает यहां से विब दोक्यों हम इस तरव ठता हुई भागगा फजसले और कि यहां रतो हर में थक्षूइब हो ख्याओ क्रिज़ ईह समय है कैसे ओंदे और मिलाते है यहाँ से सिठीच करें इस साइप और इस साइप है ऐसे ही करना है यहां से यहां तक इस साइड भी लगाने है इस लाई और इस साइड भी लगाने है यहां से यहां तक अब देखिए हमारी फ्रोक बन कर तयार हो चुकी है अब देखिए एक श्ट्रीप लेनी है और इसकी चोड़ाई हमने 24 इंच की रख्टी हुई है और जो इसकी लैंट है वो ने 2 इंच की रख्टी हुई है अब सबसे पहले हमें इसको एक तरफ से नीचे की तरफ से इस तरह से फूल्ड करेंगे और इस तरफ हम एक बड़ी बख्या हम इसमें लगाएंगे यहां पर अब देखिए एक साइड हमने इसमें सलाई लगा दिया और इस साइड हम बड़ी बख्या करेंगे थोड़े इतना आगे के तिराफ रखते वे इसको धागे को अलग अलग करेंगे इस तरह से और जैसे हमने पहले इसको इखटा किया इसी की तरह से हम धागे को खिषते वे तागी का ये लग गणा प्रज्टा इसको एश्टा करना है गणिला हमेंगे पुरा मिलाते हुए यहां पर डबल सिलाई करेंगे कुछ इस तरीके से हमारी फूल दिखेगा हुए भाल दो पहां अुरा डिखेगा अुरा संद पहां प्रफश से चाहते हुए यहां अट सिला हुए जा इसला हुए हुआ है अब देखिए किस तरीके से हमने एक से दो साल की बेबी की ड्रस बना कर तयार की है और बनने के बाद यह कितनी खुश्चूरत लग रही है इसी तरीके से मागे लिए आपके लिए इसी तरीकी की वीडियो लाते रहेंगे आप हमारे यदी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें हमारी वीडियो को लाइक करें और जाए ज़्यादा शेयर करें तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक्स वाल बोचिए